कि यह गाइज वासब कैसे आप सब लोग स्वागत है आप सभी कड़ेट अडिवोस सवन पे मेरा नाम है अभिने सिंग तो गाइज जैसा कि उमीद है आज आप लोग एक दम जो कुशन है उसका गर्दा वड़ा के आए होंगे जी हां तो देखिए आज जो एक्जाम है वो ओ लेवल है वो कैसा रहाolor भी दरहा या फिर आपको मॉडरीट से जादा रहा या फिर आवरीज रहा चिक है तो यहाँ पर टेकनिकल और नाटेकनिकल यानि कि मैं और गिरधारी से आपको दोनों ही यहाँ पे टेकनिकल और छो नॉन टैक है इसका जो रेशियो है कि या कैसा तो फटावर से आप लोग यहां पर कमेंट करके बताईगा कि आपको जो पेपर है वो कैसा रहा बताईए फटावर से यहां पर कमेंट करके सारे लोग कैसा रहा आपका पेपर कैसा रहा आपका पेपर कैसा रहा आपका पेपर नमस्कार राहूल नमस्कार बताईए भी पेप करके सरा गर्दा उड़ाय कि निए फिपर का फटावर से बताहिका कमेंट करके और यह गया इस ना फटावर से एक बार सारी लोग शेर कर दीजिए गा जल्दी से जल्दी जिससे यहां पे जो एक्जाम का एनलेस्स होने जा रहा है इसे सब लोग जो है वह जोड़ पाए तो फटावर से शेर कर दीजिएगा तो रहुल भाई एक दम अता रहे कि एक दॉन लग घर्था वड़ा दिया दैस वेरी गुड़ भाई होना भी चाहिए है तो यहां पे चलिए सीधा क्या कहते सर पेपर को खोला जाया फिर थोड़ा सार जिनका कल है वह तो मतलब आज जरूर देखके जाएं क्योंकि हापे सर आपको बताएंगे कि आपका जो नॉन टेक का पोर्शन है वह कैसा रहा गाई जैना तो फटावर से यहां पर देखिए जो पोल है इसमें यहां कमेंट बॉक्स में पोल डाल दिया गा है कि जो पेपर और फीडबैक जैसे जैसा आप लोग का फीडबैक आता जाएगा वैसे वैसे हम यहां पर बता पाएंगे कि आपका जो एक्जाम है एक्जाम का जो कट आफ है वो आपका क्या रहेगा तो फटावर से गाई एक बाई शेर कर दीजेगा दूसरों को अपने भी ग्रूप में जो भी जिसका गुरुप है नहीं सारे कलिक्स को अपना शेर कर दीजेगा ठीक है तो चलिए यहां पर थोड़ा से जो पेपर है इसको ओपन कर लेते हैं तो गाइस देखिए यह रहा आपका पेपर और यह जो पेपर है आपका भई देखिए तो यहां पे सबसे पहले नॉ किसमें मिलता है तो देखिए यह तो थोड़ा सा मुझे भी यादे सर आई तिंक यह जुर्वेज इसका राइट आंसर है कि मुझे पता नहीं चलिए सरी बताइंगे हां पर और यह पता है यह कुशन आ कहां सरे पहली बात हो यह कुशन जो आर बीसी की नही राजिस्तान की सब्सक्राइब को बताया था सर यह करके जाना जरूर और लाश्ट में एक सेसन भी लिया था इसका देखिए भाई मैंने आपको पहले ही कहा था कि जो जो लिश्ट है न जी इसका इसको फॉलोव कर लिजिए गा आपको वहीं से मैग्जम कुशन दिसे मान लो आपका इस ब सब्सक्राइब हो गए और इसके लाबाद सब्सक्राइब होगी वहां से कुशन आ रहे हैं और यहीं से कुशन टफ होते हैं सर देखे तो भाई देखिए अभी दूसरे शिफ्ट में जाने वाले हैं वह एक बार जो सर बताता है यह तोपिक जरूर करके जाए बागी राज जो पॉलिटी और मैं जो राजसंद मॉर्टनिस्टी का जो क्रक्स दिया था उसको आप एक बार पढ़ लो आपके दस कुशन जो अगली सिफ्ट के अंदर पका आएंगी बिल्कुल तो यह कुशन से आपका कि राजस्तान के निमने लिखित राज ये पाला हम ऐसे किम अम् डिमसाइडी त annale कि राजस्टी कि अपके लुटए हैं विपुशन आपके फीयी खाला के पाला हम यह कि अतल अगा था भी कुशन यही साथ इझाला था इक एढ़ीत की अगा धालते थे कीस आयों जुचन सेद्वें यहां था थेर्वें यहां वाड रपृते हैंतीकर उर इसको जरूर करके जाए यहां पर कुशन देखिए रिपीट हो रहा है आपके रिपीट एट लिए आगे बढ़ते यहां पर देखिए और यह कुशन यह कुशन सर दूसरी तीसरी क्लास के अंदर ही बोला था कि यह आएगा और यह देख लो से जान वावधी त्रमुकी और ल राजस्तान में यही समझ याए कि यह लोग वहां पढ़ते हैं पता नहीं जहां इनको मतलब भी नहीं ऐसी टैसरीज हों फच जाते हैं जहां से आप देखना इनके क्या कमेंट आते हैं देखिए मैं आप लोग के इस हमेशा पहले से बता है क्योंकि मैंने भी इंजीदिरि सब्सक्राइब कर देखिए मैं आप से लेवल पूशना चाहूंगा कैसे लेवल सर्मॉड्रेट है मॉड्रेट और थोड़ा पर है अच्छा थोड़ा सा कुछ ऐसे कुसन है जो रियल में बहुत बढ़िया जैसे नरम्दा का कुसन कुचा जो है एन्याव कोई नी कर सकता ब जीवन पर दुले के वेसमें यह वाला कुसन रजब थे गजब गयो रजब जी यह एक दुला था दादू दियाल की बात करते हैं तो यह जन्द मुझे आजीवन कुवारे रहे थे और दुले के वेसमें घूमते थे खतरनाग यह देखो यह रिपीट है और दुबारा चीचार है न उसको एक दम घाट बांड लिजेगा जो आपका नेक्स सेशन है नेक्स सेशन में जो भी आपका एक्जाम है आपका कल देखे भी मेकनिकल वालों का हो अब भी शेकें सब्रूम बालों का पेपर है तो एकदम मतलब नॉक करके जाएगा यहां से कुशन दीख क आपके repeat हो रहा है तो लीज यहां पर जो भी repeated type को शुन्स है उसको जरूर कर जाएगे गाँ। और यहां पर अरुट कुशने पर यहां पर विद्रोव में यह कुशन कम से कम RSMSB लिवीगे अगर यहां पर सबस्की है अगर आप आर आरे समसिर में पर करके जाते है और आप कोई टैसरीज नहीं करते है तो आप का यहां पर बहुत अच्छा स्कूर होगा प्रीवीट हुए प्रिवीश फिलिट विद्धिन कंगार यह रिपीट हुआ है बहुत सारे कुछिन से यार मतलब डैरेक्ली रिपीटेट हो रहा है जैसा कि आपको यह समझाया वीटा की कुछिंस जो है प्रिशन से उसको करके जाईएगा और फटवर से एक बार कमेंट करके बताएगा और जो भी जैपूर में ज कोई बुक्स हो तो निकाल ले वहां से और एक बार लस्ट के जो अभी रिसेंट के जो पेपर हुए है कम से आपको चार गंटे लगेंगे और चार गंटे में मैं बोल रहा हूं का रियल मैंना दस कोसन ऐसे कर लोग जो आपको बिलिव नहीं होगा वो कोसन करके आएग तो सर ने यहां पर बता रहे ना जो वाली बुक्स है प्लीज जाएगा उसको इसको एक वार करके जायेगा क्योंकि मैंने आपको समझा था कि या नॉन टेखनी क्या है अपका बेस है चालिस कोशन है यहां पर आपके 120 में चालिस कोशन आ रहे है तो मन भुच समझ सकते कि नॉ तो आपको GS का लेवल था वो कैसा लगा लेवल और आप सबने जो सेशन्स लिए वो आपके लिए कितने ज्यादा है फटाफर से कमेंट कीजिएगा जिससे यहां पर जो दूसरे लोग है उनको भी गाइस देखें हैं कुछिंस की तरफ तो नेक्स्ट कुछिन है कि यह कर लो यूटूब से जैसे भी हो इसको कर लो एक नमबर आपका यहां से चौर है राजस्तान आगे यह बहुत बढ़िया कुछन राजयपाल से दो कुछन आगे यह पर्थम रोप जितने भी रोपे जरूर देखे जना ठीक है रोपे वाला मैं भी देख रहा हूं कि अभी का यह पर लिए पास कोई भी भी बुक हो या फिर भाई जिमेन रोपे आप अपको दो कुछ ब्सक्षिन इस तरीकिए गवर्नर का अपी गवर्नर से र्टीकल ने सकता ने अच्स टाम आइन्स टाम पूचा जाए यह बहुत बढ़िया कुछ यह श्तार में अंतर कितना यह यह तो मतलब आज दो एक पेड़ बैज जलता मेरा अभी मनी बैज वहीं पर निकाला मैंने 43 इसका इस तरीके के कुछिंस कर देखिए कोई तोड़ा नहीं होता है ना मतलब आता है तो सर्टी को नहीं आता है तो आगे बढ़ियेंगा क्योंकि देखिए और फॉर्टी वन कुछ च蒼कत फॉर्टी थे खिर लुका फॉर्स चिरस इंड्रागंदी बपर शुर्णाब Då Shore authors से बार बार कु संदा रिया अगर आप प्रवन नहीं कुरों तो इंड्रा गंदी ने परियों जिलार जरूर करके जاؤो इंड्रा गंदी नेर पर योजे नभां अच्स यहां तो सर इन कुश्यंस को देख थोड़ा से कुछ मतलब ऐसा गार में सागर भढ़ने वाला को सब्सक्राइब अपनी मेरा तरुए अपने यही पर इंजीने सब्दापे तो वहां पर राजस्तान की मॉर्डनिस्टी और इसके लाओ मैंने जो पॉलिटी पड़ाई वो करके जान अब यहां से पका एक उसन आ रहा है कि पूर भी राजस्तान नहर परियोजना क्या है इसके बारे में अगे बटते हैं यहां पर देखिए तो नेक्स देखिए नेश पॉटी परिवन का पुछाए तो भरतपूर-करॉली सवाई माधपूर औ दालपर तो अगर ऑप्शन करें तो नहीं सकता करो लिए सबसे यह मतलब यह जिंदगी अश्टेटिक सबसे टुप्ट हो कि यह है परिवार अच्छा रांस पर आगे अटे हैं यह को खंबो की सट्री सट्री से कोशन आ गया और यह सीता राम ना बहुत बढ़िया कोशन है यह बहुत बढ़िया कोशन है कि राणा-सांगा से कोशन तो आने ही आना था है अलब यह तो आना रही है कि यह कुछती विस्तार करना शुप्रदेस से थोड़ा बहुत अच्छा है यह वाला कुछन और यह जनरली हरको इस्ट्ट्ट करके आगा अनुप्रस्त बालु काटी ले तो अगला जो है अनुद तो तूसरा सेंट यू ना सकता आपकी पेपर में बरकान बरकान टाइप से पुछा जा सकता है लवी यहां पे सर जो जी एसका बता रहे ना उस तरीके साप जी एसको कर लिजिए बाकि जो टेक्निकल है कोशन है तो में बार बार कुषं आरे में वार से भी बार बार कुषन आरे और यहां का सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग इसे कुषन पता नहीं कहां से लेकर आते हैं जो मंदब अपने आप में अलग है बहुत अच्छे कुछ ने बहुत बढ़िया कुछ ने मनला टॉप स्टार अब यह जार वार रिपीट होगा यह वाला कुछ अच्छान में तो तीन चार कुछ राएंगे मोडरेट है और नॉर्मल ठीक ठाग है लेकिन जो बार से आ रहे वो तो बोलें कि सर आपको ठीक है तो तो यहां पर जो पेपर है वो काफी अच्छा रहने वाला है जी एसका और जो टेक्निकल वापका सेलेक्शन डिसाइड करता है तो यहां पर देखिए अब फटाफर से य तो टेक्निकल पर सबसे पहले बढ़ते हैं आगे यहां पर देखिएगा और फॉर हंड्रे फॉर्टी के वी ट्रांसफोर्मर है जा कोर लॉस आपको दे रखें और फॉल लोड को पर लॉस दे रखें दा इफीशेंसी पोर्शन आप दा फुल लूड भाही मतला यहां पर जितने भी लोग देख रहा है मैंने कितने बार करवाय था यह वाला कुशन यहां पर मैग्जों एफीशेंसी के लिए आपको क्या पूछा है यहां पर सिंपल आपको जो मैग्जों एफीशेंसी है तो मैग्जिमम एफीशेंसी के लिए आपको क्या पूछा था यहां पर देखिए simple आपको क्या होता है maximum efficiency के square root of core loss divided by i square r losses है ना मतलब बताई कितने बार नहीं है मैंने आपको जो question है वो करवाय था ना बहुत बार यह questions करवाय था आपको तो देखिए सारे के जो मैंने आपको sessions करवाय थे वो directly यहां पर आपको दिख रहा है यह देखिए again in a AC rotating machine the generated EMF देखिए question मतलब कितने बार करवाय था कि कोई भी जो आपका voltage होता है ना आपका machine transformer कोई भी जो आपका generated voltage होगा वो हमेशा अपना जो mean flux है mean flux है कहां पर होगा हमेशा 90 degree की lagging position पर होगा कहां पर होगा हमेशा lagging position पर होगा है यह question देखिए same मतलब जो sessions थे मतलब अब लोग यह मैं सोचने के paper मैंने set किया है तो यहां पर देखिए अभी तक 2 questions देखिए इनका जो level हो क्या है आपका okay okay level है चीक है तो इसका option है वो क्या हो जाएगा option C is the right option lags by 90 degree चीक है चली आगे बढ़ते है फटाफट से यहां पर तो यहां पर देखिए यार मतलब थोड़ा से वेट कीजिए इस पर लिखनी पार किसमें इसको कुलना है तो यहां पर जिस गाइज एक मुट वेट कीजिएगा okay चली तब तर आगे देखिए यहां पर तो यहां पर देखिए त्री फेस फेडर का जो फीडर का प्रोटेक्शन है वो पूछा गया है तो भाई देख सकते हैं कि यहां पर यह जो सारे कुश्चन से वो अनलब डैरेक्टली आपको बताए थे और यहां पर देखिए कंट्रोल सिस्टम का कुश्चन आया है तो यहां पर देखिए कंप्यूटर बाबा थोड़े से नहराज हो गया है न तो कंप्यूटर बाबा को थोड़ा से जली से फटावर से देख लेते हैं तेले ग्राम में तेलेग्राम में तो just a wait guys, थोड़ा सा, एक वेट आपको क्योंकि जो solutions भी देना है साथ में, इसलिए यहाँ पर देखिए, जो solutions देना है, इसलिए तोड़ा सा यहाँ पर इसको reopen कर लेते हैं, फटावर से. ओके तो यहाँ पर देखिएगा, इसको फटावर से जूम कर देते हैं, और यह, ओके चलिए, तो यहाँ पर देखिए, इलेक्टिकल को जो पेपर देखिए, पर इसको देखते हैं, अच्छे, इसमें clear नहीं देख रहा है, बिल्कुल भी. पर देखिए, आपको बता ही दिया था यह वाला तो, तो फटावर से जो इलेक्टिकल है, इसको देख लेते हैं, और यहाँ पर जो कट ओफ है, उसको प्रिडिट करेंगे, कि कितना जो यहाँ पर कट ओफ है, वो रह सकता आपका, तो I hope, जो GS वाला portion है, वो आप लोगों का अच्छा रहा होगा, है न, और जो second shift में जा रहे हैं, वो एक बार यहाँ पर जो questions है, उनको देख के जाएं, कि आपके जो क्या-क्या questions है, वो आपके पूछी गया है, तो यहाँ पर देखिए, इस वाले questions का, क्या answer हो जाएगा, का right option देखिए, यहाँ पर, तो मैंने आपको यह सारी चीज़े बताई थी, यहाँ पर, सुझे कि कोई भी जो flux है, आपका, कोई भी आपका जो flux है, वो हमेशा अपने ही, यह आपका हो गया main flux, और जो यहाँ पर 90 degree है, 90 degree पर आपका, जो EMF है, अपने ही flux है, मिलता है, 90 degree, lag lagging position पर मिलता है, तो मतलब simple type का question है, कि बहुत जादा कोई, ऐसा question नहीं है, यहाँ पर, कि बहुत जादा tough question हो आपका, और यहाँ पर देखिए, जो next question है, आपका, signal flow diagram से है, तो signal flow diagram से पूछा क्या गया है, यहाँ पर, देखिए, delta पूछा गया है, गल्ती मत कर देना, यहा मतलब यह question मतलब कितने बार repeat हुआ है, ESE का question है, तो मैंने आप लोग को भी समझाया भी था, कि अगर आप राइस्तान जाहिए, यहाँ का degree वाला paper देने जा रहा है, तो यह जो question देखिए, directly कहां से repeat हुआ है, आपका, previously जो आपका ESE का paper है, ESE Electrical Engineering, यहाँ देखिए, उसका is at two end of the line is 132 kv and its reactance आपको दे रहा है, था, capacity of the line, तो यह भई किसका question है, surge impedance, loading का question है, मतलब इसका तो देखिए, पक का गरदा ओड़ा दिया होगा, आप लोगों ने, और यह जो question से मैंने आपको कितने बाहर करवाय थे, यहाँ पर आप लोग खुद कमेंट करके बताएग प्लीस कि यह वाला जो, questions है वो, कि जो आपका questions है, यह कितनी बार मैंने आपको बताया था, नहीं बट, surge impedance, loading, तो यहाँ पर बताईए, जो आपका surge impedance, loading है, तो यहाँ पर बताईए, जो आपका surge impedance, loading है, सिल्क क्या होता है, आपका, nothing but VL square divided by Z, और Z की जगाँ आप यहाँ के sessions करवाएते हैं, आप लोग यहाँ पर प्लीज कमेंट करके बताईएगे कि आपको कितना जादा है, वहाँ पर जो advantage है, देखने को मिला है, आपको questions में, चलिए, आगे बढ़ते हैं, और देखते हैं, यहाँ पर जो questions है, वो आपके क्या कह रहे हैं, देखिए, next आपका super position theorem है, तो देखिए, super position theorem मतलब इससे जादा simple कुछ हो सकता है, तो यहाँ पर देखिए, super position theorem से question लेकिन, यहाँ पर मैंने आपको क्या समझा है था, क्या समझा के बेजाता है, कि exam में अगर super position लिखता है, तो भाई देखो इसको लिखने तो है, आपको क simple यहाँ पर क्या करना है, कि यहाँ पर simple एक node voltage माल लेना है, ठीक है, node voltage भी माल लोगे, और यहाँ से जो current है, आप आसानी से निकाल लोगे, ठीक है, तो यहाँ आपका voltage रखा है, simple एक node equation लगाई और यहाँ से answer है, उसको पा लीजिएगा, और यहाँ फिर अगर super position से करना च यहाँ आते हैं, simple क्या कीजिएगा, एक बार इसको voltage source को हम क्या करते हैं, activate करेंगे, तो current को deactivate कर देंगे, यहाँ पर दो source अच्छा, दोना ही आपके voltage source दे रखें, तो एक बार 5V को activate कीजिएगा, और एक बार 10V को activate कीजिएगा, और यहाँ पर resultant आई उसको निकाल लीजि मैंने वो आपके directly यहाँ पर देखे जा रहा है, ठीक है, तो देखो, पहले भी यार, GS के लिए मैंने आपको बताया भी था, कि देखिए, GS तुम्हें आपको पढ़ा नहीं सकता, technical की मैंने आपसे पूरी guarantee लीती कि technical को मैं आपका मतलब जो गर्दा है वो उड़ा ही दूग रहेगा, ओके, चलिये, तो यहाँ पर देखी, two port network का question दे रहा है, आपको की, when, one port of two port circuit, short circuited, I1 और V2 दे रहा है, which one of the following is two, simple, यहाँ पर क्या की जिएगा, जो y parameter, उसकी equation रहेगा, equation से compare कर लीजियोगा, यहाँ पर जो answer है, वो आपको मिल जाएगा, ओके, अब देखिए यह simple question, इस से ज्यादा simple question कुछ हो सकता है, क्या, question number 53 को देखिएगा, कितना ज्यादा simple question आपका यह आया हुआ है, power factor पूछा है, तो यहाँ पर देखिए, जो power factor है, cos y, cos y क्या होता है, simple, ry, z, है न, तो यहाँ पर देखिए, r का value कितना हो गया, 20, so r is nothing but, 20, z कितना हो जाए ठीक है न, okay, आगे बढ़ते हैं, next question देखिए, यहाँ पर, यह question मतलब, आप लोग प्लीज मुझे बताइए, कि मैंने आपको यह question कितने बार बताया था, comment करके बताइए, फटावर से कि यह वाला जो question है, कि secondary breakdown occurs in, यह आपको class में कितने बार करवाया था, यहाँ पर देख secondary background problem है, वो देखने को मिलती है, और इसकी देखिए, जो proper answer वर की है, वो added 24-7 के जो app है, उस पर upload कर दी जाएगे, आपको question number 1 से रेके, question number 20 तक, तो अभी तक जो यहाँ पर देखिए, जो questions का level आपको देख रहा है, वो कैसा देख रहा है, एक बहुत ही moderate सा level है, वो आपको मतलब question तो आप हाई नहीं कह सकते है, तो यहाँ पर देखिए, इना electronic ohm meter open is used for, तो देखिए, यहाँ पर सारी चीज़े आपको, मतलब यह exam में करवाया था, मैंने आपको, no load current कर देखिए, question directly repeat हुआ है, मतलब यह तो अभी एक दिन पहले ही करवाया था, यहाँ पर, separate in a load commutation mode in case of, तो यहाँ पर देखिए, load commutation है, load commutation का मतलब होता है, कि जो load parameter है, वो आपके commutation में क्या करें, support करें, commutation is what, आपका जो तायरिष्टर है, उसको on state से off state में ले जाना, तो right option क्या हो जाएगा, RLC underdamped, यहाँ पर underdamped आपका, जो है, load होना चाहिए, तभी क्या हो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए, आपका transfer function आपका again पूछा गया है, यहाँ पर देखिए, देखिए, angle condition in a root locus is given, भाई भाई, इससे ज़्यादा simple और क्या होता है, कि mod of GSH SH 180 plus minus, plus minus होना चाहिए, यहाँ पर, no issue कोई plus नहीं देगया है, तो क्या हो जाएगा, यह is the right option हो जाएगा आपका, ठीक है, वालब यह तो direct question है, यह तो मतलब देखने वाले question है, कि answer मतलब question देखो, और जो answer हो, वहाँ पर, ticker और आगे बढ़िएगा, ठीक है, ठीक है, और whatever से यहाँ पर, जो questions है, वो देखते हैं हम लोग, मतलब यहाँ पर सिंपल पूछा है, जी के क्या represent करता है, नतिंग बद, gain of the kth forward path, तो इसका right option क्या हो जाएगा, is the right option, ठीक है, तो यह की simple, मतलब जो question से आप देख पा रहे हैं, कि बहुत ही simple, simple, जो question है, वो पूछा गया, देखी, यह वाला question, फटा-फट से comment करके, की universal घरों में use होता है, billing के लिए, यह कितने बार मैंने आपको नहीं करवाया, तो whatever से आप लोग यहाँ पर session में comment करके बताइएगा, कि क्या होगा, यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर over compensation, over voltage and vibration, सारे का सारा यहाँ पर जो option है, वो सही है, so, D is the right option, यह देखी, exactly question मैंने आ आपको वहाँ पर sessions ता वहाँ पर करवाया, so guys, really है, आप सब लोगों के लिए, again play करता हूँ, जिनका हो चुका है, और जिनका होने वाला है, कि जो sessions से आप लोगों के लिए, बहुत जादा, यहाँ पर helpful रहे होंगे, और जो question है, वो directly निकल के यहाँ पर आ रहे, आगे दे से RHS में आपका एक भी पोल और 0 नहीं होना चाहिए, right option क्या हो जाएगा, बीजदा, right option, एक भी आपका पोल और 0 हमारा, RHS में लाइ नहीं करना चाहिए, otherwise system कैसा हो जाएगा, unstable हो जाएगा, चीक है, तो I hope guys, आप यहाँ पर जितने भी लोग देख रहे हैं, वो एक दम मतल चली, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर और देखते हैं, तो यहाँ पर देखिए, next आपका जो question है, वो body plot का question है, body plot consists of two separate plots, one which consists of, तो देखिए, जो body plot है, आपको पता ही, आपका logarithmic plot है, आपका magnitude versus phase and आपका magnitude, तो यहाँ पर देखिए, right option जो आपके सामने हो जाएगा, 20 log 10 versus log omega, तो देखिए, यह option इसका right option हो जाएगा, so A is the right option, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यह सारे जो question से वो आपको करवा चुके हैं, Now next, यहाँ पर देखते हैं कि क्या होगा आपका, देखिए, communications के question भी आपको यहाँ पर दे रखें, तो मैंने बोला था कि यहाँ पर जो question से देखिए, इस तरीके के जो, कि transmission bandwidth of AM signal, जो आपका AM signal उसका क्या bandwidth होगा, तो देखिए, यह trans, उसके basics के question है, आपके जो question से वो कैसे हैं, आपके basic question है, आपके communication के, तो अगर आपने थोड़ा सा भी देख लिया होगा ना, तो आपका जो paper है वो, यहाँ पर ज्यादा question तो नहीं देख रहा है, communication के, एक दो, एक दो questions से देख रहा है, आपके, बटेस्टी यहाँ पर देखिए, एक एक question selection के लिए बहुत important होता है, चलिए, आगे question देखते हैं, यह देखी यहाँ पर, यह देखो लल्लू राम सा question पूछा गया है, the per unit impedance है, तो per unit impedance आपको पता ही है क्या होता है, simple, आपका ohm, यानि कि यहाँ पर जो per unit value हो क्या हो जाएगा, आपका, z ohm divided by z base, लेकिन यहाँ पर ध्यान रहें, किसका भूल जाना, किसका पूछा गया है, 3 phase का, तो यहाँ पर answer गलती से भी गलत ना कर दें, चीक है, so anyway, यहाँ पर देखिए, तो आपका right option क्या हो जाएगा, अच्छा, यहाँ पर चीक है, no issue, कुछ मतलब दे ही नहीं रखा है, आपका 3 phase का भी same ही दे रखा है, so, z per unit nothing but, आपका, sorry, a is the right option, not b, तो आपका right option यहाँ पर क्या हो जाएगा, a is the right option, m यह divided by kv base का square, चीक है, तो यहाँ पर देखिए, basic से जो question है ना, वो questions आपके पूछेगा, यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं देख रहा है, कि बहुत जादा आपको कोई भारी भरकम questions पूछा गया, तो यहाँ पर zero sequence की बात कर लेते, zero sequence current of generating four line to ground fault आपको कितना भी रखा है दे, the current neutral, तो भही मतलब मुझे बताओ यार, ऐसा लग रहा है कि मतलब सारा का सारा जो paper है ना, वो कहां से उठके आगया आपका, कि जो मैंना आपको सेसंस कराए तो वहां से आगया, तो आपको पता है कि जो neutral current है आपका, neutral current क्या होता है, आपका, three times of zero sequence current है ना, यह होता है, तो बस simple multiply कर दिए, यहां पर three, जो right option है वो आपके सामने आ जाएगा, that is the right option, देखिए कितना simple सा question जो है, पूछा गया है, ओके आगे बढ़ते हैं यहां पर, तो यहां पर देखिए, the maximum current during the slip test on a synchronous machine, the armature mmf align, यार मतलब समझ नहीं आ रहा है कि मतलब क्या कहूं, मतलब शब्द नहीं आ पा रहा है कि यह जो आपको देखिए माने machine का जो session लिया था, वहां पर यह सारे question कर रहा है तो जो slip test है, slip test मतलब आपको देखो simple सा पता है कि जो q access है, q access में आपको जो mm, sorry जो आपका current है, वो क्या होता है, आपको maximum मिलता है, तो यहां पर देखिए xd, slip test किसके लिए करते है, xd और xq के लिए, तो xd में क्या होता है, आपका direct access reactance है, उसमें, आपका maximum voltage divided by minimum armature current है न, और जो आपका xq है, xq में क्या होता है, आपका minimum voltage divided by maximum current है न, देखिए, मतब directly जो questions है वो आपको शैसन से दिख रहे हैं, ठीक है, तो देखिए, यहां पर बता भी रहे हैं आपके, Priyanka और Pallavis और भी नहीं, thank you so much, आप लोगों के लिए जो efforts हैं, आगे जितने भी आने वाले exams हैं हमेशा ऐसे ही बने रहेंगे, ठीक है, चलिए, आगे देखते हैं और फटावर से, तो यहां पर देखिए, क्या पूछा गया आपका देखिए, ग्रेडेड इंडेक्ट, यह आपका communication का question है भई, auto transformer का question पूछा गया है न, the fraction of power transferred inductively, तो देखिए, मतलब यार मुझे बताईए, यहां पर बताईए, आप फटावर से की जो इसका जो answer है, आपका क्या होगा, मतलब यह exactly session में से आया है कि नहीं है, यह बता दीजे, exactly session में से आया है, V1 minus V2 divided by V1 C is the right option है न, यह directly question पूछा गया आपका, पूछा गया है न, पूछा गया है न, directly यह जो question है, वो आपका session में से पूछा गया है, तो कितने बार मतलब यह question से वो आपको बताया गया है, यहां पर देखिए, यह वाला भी देखिए, same question एक और दिख गया, मतलब can't believe यार, कि यहां पर इतना जादा जो question से, यहां से, वो session से repeat हो रहा है, देखिए यह वाला question, four alternator, यहार, please comment करके बताए, यह वाला question मैंने, आपको मतलब session में exactly बताय था न, और यहां पर बताया भी था, कि यह जो four है न, four, इसको please यहां पर underline कर ले न, मतलब यह shame सब्द मैंने, अपने session में कहे थे, तो यहां पर देखिए, चार alternator ने जिसका कितना दे रहा है, 20% जो है आपको दे रखा है, तो यहां पर आपका जो fault MVA वो पूछा है न, तो क्या हो जाएगा, one upon x equivalent into base MVA, लेकिन अगर यहां से आपने गलती यह की होगी, कि यहां पर जो चार alternator ने इसको अगर neglect किया होगा, तो पक्का आपका गरदा उड़ गया होगा, तो यहां पर यहां पर देखिए, निकालना पड़ेगा, so 20 है न, तो 4 कितने हैं आपके, चार आपके parallel में लगे हैं, तो यहां से 20 का x equivalent होगा, कितना आजाएगा आपका, 5, बस अब आपका जो solve होगा आपका, तो 1 upon 5 into base MVA कितना है आपका, 5 जो आपको वो दे रखका है, तो यहां से और into 100 से multiply कर देंगा, तो जो answer है वो आपका निकाल आएगा, तो देखिए, fault का question पूछा गया, simple है और यहां पर inverter का question है, single phase full bridge voltage source inverter है जा, inductor L as a load, ठीक है, for a constant source voltage, the current through the inductor is, तो देखिए भई, आपको क्या दे रखका है, inductor pure load आपको purely inductive दे रखका है, so triangular, मतलब यह सारे question देखिए, superconductivity observed, मतलब यह questions directly आपको सारे के सारे देखिए, so यहां पर देखिए, the EMF equation of DC machine, questions यहां पर देखिए guys basic level के पूछे गाए, जो यहां पर EMF equation है, वो क्या होता आपका, P5N Z into 60A, यह होता है आपका आपका, simple simple जो आपका questions है, यहां पर पूछे गाए, तो guys देखिए, यहां पर इसकी जो proper explanation की है, वो यहां पर side पर upload कर दी जाएगी आपकी, तो यहां पर देखिए, RLC circuit में omega पूछा गया है, मतलब सारे के सारे जो questions है, वो session से आए, 1 upon square root of LC है न, बस यह तो करना है यहां पर, और Hindi English दौनों में पेपर है, आपका देखिए, Nyquist का question है, वो दे रखा है यहां पर, stable और unstable पूछा गया है, यहां पर देखिए, communications के मैं देख रहा हूँ कि communications के questions जो है वो काफी अच्छे पूछे गया है न, आप देख रहा है कि जो communication है वो अच्छे पूछे गया है, लेकिन जो diploma वाले उनको communications जो वो नहीं पूछा जाएगा, चिक है चलिए, तो anyway यहां पर, तो देखिए, यहां पर जो plug setting multiplier रहा है यह मैंने आपको कितने बार नहीं करवाया होगा, जो plug setting multiplier क्या होता है आपका nothing but fault current divided wire, यहां पर क्या हो जाएगा आपका pickup current, IPK into CT ratio ठीक है यह हो जाएगा, ओके गयाज तो देखिए, यहां पर जो questions है आपके almost आपके यहां पर moderate to, कुछ एक जो questions है वो जैसे total आपके 80 question है, तो 80 में से लगवग जो 10 से 15 question है वो काफी अच्छी level के है, जिसमें जो communication है उसको include अगर कर दिया जाए, तो बाकी यहां पर जो paper है आपका, तो कैसा रहेगा आपका moderate, ठीक है moderate level का जो paper है वो आपका रहा है आपका चीक है, tough तो बिल्कुल भी नहीं कहा जाएगा, और ऐसा नहीं कि मैं अपने point of view से बोल रहा हूँ, आप लोगों के point of view से बोल रहा हूँ कि paper जो आपका moderate रहा है, और देखिए यहां पर अगर एक cut off की बात की जाए, आउट of 120 है तो जितना अभी तक आप लोगोंने feedback दिया है देखिए, तो negating marking भी है आपका है तो यहां पर almost जो cut off रहेगा वो general के लिए 90 प्लस जो cut off है वो आपका general के लिए रहने वाला है, और अभी मैं बता दू यह जो अभी cut off है अभी बहुत कम feedback आया है, तो जितना feedback आया है उसी के बिहाब में बताया जा रहा है आपका, जितना ज्यादा feedback आएगा जो cut off की analysis है उतनी बहुत अच्छी हो पाएगे, चीक है तो आप लोग please comment करके भी बताएगा offline की कितने किसने attempt की है, उसी साब यहाँ पर जो feedback है वो predict किया जाएगा, till now हमारे पास जितने भी response आये, 92 आपका 95 रख लीजिए न, 95 plus है यह cut off आपका जो है वो जा सकता है, 95 जो plus है वो cut off आपका जा सकता है, 95 प्लस जनरल के लिए है, और based on कि आपका जो feedback है वो कैसा आ रहा है तो जैसे जैसे feedback आएगा, लेकिन अगर मैं एक overall देख हूँ मेरे हसाब से जो paper आपका जिस तरीके से रहा है, negative marking भी रहा है, तो almost आपका जनरल category के लिए 100 आपका जो 100 के आसपास है न, यह जो cut off है वो आपका जाना चाहिए, बाकि let's see क्या होता है, शाम तक यहां पर और जादा feedback आएगा, तो exactly यहां पर जो analysis है, कि कितनी cut off जा सकती है वो देखेंगे, लेकिन अगर यहां से आपके 100 प्लस जो marks बन रहे हैं, अगर किसी के भी तो आप safe score में है, ठीक है 100 प्लस अगर बन रहा है तो safe score में, आप चले जाएंगे, तो और बाकि लोग यहां पर comment करके बता सकते हैं, तो देखिए अभी जितने भी लोग जा रहा है न, एक्जाम के लिए यहां पर आपके जो राजस्तान का सीरीज डला होगा, उस सीरीज को देख लीजेगा एक बार जो लास्ट के तीन-चार वीडियो है, एक तो जो रिवीजन वाला पावर सिस्टम का और मेजरमेंट का रिवीजन वाला वीडियो देख लीजेगा, और जो आपका एक और यहां पर जो सिस्टी कुशन है ना, उस वाले वीडियो को देख लीजेगा, लास्ट टाइम में आपके लिए बहुत जादा हैलफुल रहेगा आपका, तो गाइस वीडियो को यहीं पर समप करते हैं, बाकि आप लोग प्लीज कमेंट करके बताइएगा कि बाकि सारे लोगों का पेपर जो कैसा रहा, अभी आप सारे लोग पेपर से निकले होंगे हैं ना, ट्रेन पकरड़ा होंगे कुछ खाने पीने का देख रहे होंगे, आप सब लोगों के लिए इस बार कुछ बहुत ही अच्छा करें, So, thank you so much everyone.